हम्म, शुरू करते हैं आप। कोई दिक्कत नहीं, बोल लो, चिल्लाओ, हल्ला करो, ऐसे ही डाल देंगे इसको, अपलोड कर देंगे इसे, एडिट कुछ नहीं किया, एडिट करेंगे तो पावर इसका कम हो जाएगा। अब वाईफाई लगवाए काहे लिया है, खूब होगा तो एक घंटा का वीडियो कितना होगा, पाँच या छः जी बी का होगा, है ना। आ जितना जितना कितना देता है, बीस जी बी देता है, जितना मन उतना ये रिकॉर्ड करो डालो, यही करता है रिकॉर्डिंग वाला, तो लोग के टेंथ वाला टोटल कर देते हैं। चलो मतलब पहले पहले के liver हम लोग देख लिया है ना, तो liver एक बार उसको रिपीट कर दें, पढ़ना तो है नहीं, पर liver को रिपीट कर लेते हैं, है ना। तो liver क्या है, तो human digestive system का सबसे बड़ा ग्रंथि होता है, है ना। liver क्या है, तो लार्जेस्ट ग्लैंड है, तो पता है हम लोगों को, ये एग्जाम में मतलब ऑब्जेक्टिव में पूछता है, है ना। लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सा है, तो liver है, है ना। ये रहता कहाँ है, तो एब्डोमिनल कैविटी में रहता है, एब्डोमिनल कैविटी। अब एब्डोमिनल कैविटी क्या है बताए है ना, क्या होता है, तो ये मतलब ये छाती के नीचे का हिस्सा जो होता है खाली स्थान, वो एब्डोमिनल कैविटी कहलाएगा। तो एब्डोमिनल कैविटी में liver रहता है, है ना। और इसका वजन कितना होता है, तो 1.5 केजी एक एडल्ट human में, एक वयस्क इंसान के अंदर जो है liver का वजन कितना होता है, तो 1.5 केजी होता है, है ना। और किस साइड रहता है liver, किस साइड होता है, क्या बताए थे,
Right right side sir right
घर पे तो पढ़ाना है नहीं, जो भी है, तो राइट साइड होता है, है ना।
right
हमारे एब्डोमिनल कैविटी में राइट साइड होता है। और इसके अपोजिट साइड में क्या होता है, इसके अपोजिट साइड में क्या होता है, जैसे मान लो इधर liver हो गया, इधर क्या होता है, इधर इस साइड में, हाँ किडनी रहता है, किडनी नीचे रहता है, stomach होता है अपोजिट साइड में, देख लो क्वेश्चन में लिख देते उसको, है ना। क्या रहता है, stomach. नाक कटवा दोगे तू लोग,
नहीं लिखवाए थे सर वो अपोजिट साइड में पता ही नहीं।
अपना दिमाग काम ना कर रहा है, हाँ फिगर ना बनाए थे liver कहाँ होता है, फिगर बनाए थे कि नहीं ऐसे, उसमें दिख रहा है, इसमें मोबाइल में दिख रहा है, ऐसा फिगर बनाए थे ना इस तरह का, और यहाँ पर बनाए थे liver, बनाए थे कि नहीं ऐसे, तो ये अपोजिट साइड यही ना हुआ था, क्या है stomach है या liver है, ये ना पूछे। तो राइट साइड में ये होता है, है ना, डेढ़ के जी इसका वजन होता है, एब्डोमिनल कैविटी में पाया जाता है, शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि होता है, है ना। किस कलर का होता है, तो डार्क रेड कह सकते हैं, डार्क रेड कलर का होता है, है ना। और साथ ही साथ liver जो है इसके अंदर, हाँ liver कितने पार्ट होते हैं, तो liver के कितने पार्ट होंगे, टू पार्ट होंगे, बताए थे ना, नहीं बाद में बतिया लेना,
हम बोला जो बताइए।
तब अभी ना फेंके उधर। सुनो, तो इसके टू पार्ट होते हैं, है ना। और टू पार्ट जो है एक छोटी सी भाग होती है, एक बड़ी सी। तो बड़ा बड़ा वाला जो भाग है इसमें क्या होता है, एक ऐसा थैला होता है। और इस थैले का नाम क्या होता है, क्या बताए थे? गाल ब्लाडर बताए थे, गाल ब्लाडर, है ना।
Yes sir.
यानी कि इसके लार्ज पार्ट जो होता है, लार्ज पार्ट में क्या होता है, गाल ब्लाडर होता है। लार्ज पार्ट कॉन्टेनिंग क्या चीज़, तो gall bladder, containing gall bladder, है ना। अब ये गाल ब्लैडर मतलब जो है पिता, क्या हिंदी में क्या कहेंगे इसको, पिताशय कहेंगे ना, गाल ब्लैडर को पिताशय कहेंगे, पिताशय। अब ये पिताशय जो होता है क्या होता है, मतलब एक थैला है जिसके अंदर क्या रहता है, पीत रस रहता है। पीत रस को क्या कहते हैं, तो बाइल, बाइल कहेंगे, है ना, बाइल, पीत रस को। तो क्या कहेंगे, गाल ब्लैडर जो होता है किसको स्टोर करता है, तो गाल ब्लैडर स्टोर्ड, किसको स्टोर्ड, तो बाइल को। हाँ, किसको स्टोर करता है, तो बाइल जूस लिख सकते हैं, बाइल जूस को स्टोर करने का काम करता है गाल ब्लैडर, है ना। बाइल जूस का कलर कैसा होता है, तो बाइल जूस का कलर जो होता है क्या कैसा होता है, ग्रीन होता है, है ना। बाइल जूस का कलर कैसा होता है, ग्रीन होता है, ये सब बता दिए हैं। और बाइल जूस जो है उसमें अनेकों प्रकार का डाइजेस्टिव जूस पाया जाता है, ठीक है। फिर एक और इम्पोर्टेंट बात कि ये liver जो है कैसा ग्लैंड होता है, एक्सोक्राइन या इंडोक्राइन, उस दिन बड़ा बढ़िया बताए थे। क्या होगा, एक्सोक्राइन होगा या इंडोक्राइन होगा? जा सुनो, देखो यहाँ पे ये liver हो गया, liver से नली निकला हुआ है, इस नली का ना क्या नाम है, बाइल डक्ट, है ना, बाइल डक्ट। यानी कि ये liver जो एक ग्लैंड है, इस ग्लैंड से जो भी इसका प्रोडक्ट निकलेंगे इस बाइल डक्ट के हो से होकर के आगे जाएंगे, है ना। और हम बताए हैं कि जिस भी ग्लैंड के अंदर ट्यूब होगा उसको क्या कहेंगे, एक्सोक्राइन कहेंगे, है ना। हाँ, तो कहने के बाद यह सर सुनो, तो liver जो होगा क्या होगा,
Yes
एक्सोक्राइन ग्लैंड होगा, है ना, एक्सोक्राइन ग्लैंड होगा। याद भी रख, ये भी याद रखना पड़ेगा, है ना। चलो, तो ये मतलब एक शॉर्ट लिस्ट है liver के बारे में। अब आगे हम लोग पढ़ते हैं किसके, तो गैस्ट्रिक ग्लैंड के बारे में, है ना। क्या है,
बता
बिना काम के मत हंसो।
इसमें खटर खटर आवाज़ आ रहा है, इसमें है? तो इसमें थोड़ी है, कुछ दूसरा है इसमें। सुनो, अब देखो गैस्ट्रिक ग्लैंड क्या नहीं इसमें नहीं है,
उसी में है सर।
नहीं निकाल लो, पता लग जाएगा क्या निकलेगा। सुनो तो गाल, गैस्ट्रिक ग्लैंड, सुनो तो हिंदी में क्या कहेंगे उसको?
उसी में है।
पढ़ा दे, पढ़ा दे, रिकॉर्ड हो रहा है। तो गैस्ट्रिक ग्लैंड जो होते हैं, यानी कि जठर ग्रंथियाँ जो होती हैं वो आमाशय के अंदर पाई जाती है, ठीक है। यानी कि देखो फिगर बना देते हैं। अच्छा इधर फिगर बनाएंगे दिखेगा
जी सर। हाँ सर दिख रहा है।
तो लोग नहीं इसमें,
हाँ उसी में
हाँ उसमें बोल रहे हैं।
तो लोग मतलब कहीं से भी दिखेगा। देखो तो ये क्या है, stomach है, और stomach का इनर लाइनिंग जो होता है ऐसे रफ होता है। रफ मतलब हिंदी में क्या कहेंगे, रफ को खुरदरी कहेंगे। तो stomach का इनर लाइनिंग जो होता है कैसा होता है, खुरदरी होता है, है ना, रफ होता है।
यस सर।
और यह रफ एरिया जो है इसको अगर माइक्रोस्कोप से देखोगे ना तो कैसा दिखाई देगा, माइक्रोस्कोप से देखने पे ये जो एरिया है वो ऐसे दिखाई देगा, इस तरह का दिखाई देगा, है ना, इस तरह का। और इन सब में छोटे छोटे पोर होंगे, पोर मतलब छिद्र, इन सब में छोटे छोटे क्या होंगे, छिद्र होंगे, है ना। तो ये सब क्या है, सब के सब क्या है, तो गैस्ट्रिक ग्लैंड है। यही सब क्या है, गैस्ट्रिक ग्लैंड है, है ना।
गैस्ट्रिक
यानी कह सकते हैं कि stomach के इनर लाइनिंग पे क्या होते हैं, गैस्ट्रिक ग्लैंड पाए जाते हैं, है ना। और ये बहुत छोटे टाइप के ग्लैंड होते हैं, है ना। तो कह सकते हैं कि गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है ये स्पेशल ग्लैंड है जो कहाँ रहते हैं, इनर लाइनिंग ऑफ stomach, है ना। यानी कि क्या कहेंगे इसको कि special, it is a special type of gland which present in the या present on the inner lining of stomach, है ना। तो special, special types of glands जो कहाँ प्रेजेंट होगा, present on the inner lining of stomach, लिख सकते हो साथ में, है ना। यानी कि stomach के इनर लाइनिंग पे ये पाया जाता है, ये बात आ रही है, है ना। अब देखो ये किस टाइप के ग्लैंड होते हैं, एक्सोक्राइन या इंडोक्राइन?
एक जो
ये एक्सोक्राइन होंगे, है ना। लिख सकते हैं कि ये क्या होते हैं, एक्सोक्राइन ग्लैंड होते हैं। ये कैसे ग्लैंड होते हैं, तो एक्सोक्राइन ग्लैंड होते हैं। एक वही। उसके बाद से और बात इसमें क्या आ रहा है, मतलब इसका संख्या बहुत अधिक होता है, मिलियंस में इसका संख्या होते हैं, है ना। अलग अलग बुक्स में इसका संख्या अलग अलग देता है, जब बुक्स को पढ़ोगे तो पता लग जाएगा, है ना। अब देखो ये गैस्ट्रिक ग्लैंड जो होते हैं इनसे कुछ रिलीज होगा ना, इनसे भी कुछ लिक्विड रिलीज होगा, जैसे कि हर ग्लैंड अपना अपना प्रोडक्ट रिलीज करता है, तो ये भी कुछ अपना प्रोडक्ट रिलीज करें, कुछ भी ये भी अपना कुछ उत्पाद छोड़ेंगे, तो इनका जो उत्पाद होगा वो क्या होगा, तो गैस्ट्रिक जूस, है ना। यानी कह सकते हैं कि gastric gland secreted gastric juice, लिख सकते हैं ना, तू लोग भी लिख लो, गैस्ट्रिक ग्लैंड सेक्रेटेड क्या चीज़, तो गैस्ट्रिक जूस, गैस्ट्रिक जूस ये क्या सेक्रेट करते हैं, गैस्ट्रिक जूस सेक्रेट करते हैं। अब गैस्ट्रिक जूस में क्या रहता है, लिख नहीं रही है
देखेंगे सर।
कब,
सर इसे ले लेंगे।
अच्छा ठीक है। देखो गैस्ट्रिक जूस में क्या क्या रहता है, तो कह रहा है कि हाँ ऐसा लिखते हैं, it is containing, it is containing, क्या containing, it's containing hydrochloric acid, देख लो हाइड्रोक्लोरिक एसिड, उसमें से क्या होता है, म्यूकस, उसमें से क्या होता है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स, है ना। ये सब क्या होते हैं, तो इसके अंदर पाए जाते हैं, किसमें, तो गैस्ट्रिक जूस में ये सब पाए जाते हैं। गैस्ट्रिक जूस है ना, तो गैस्ट्रिक जूस जो है उसके अंदर क्या क्या होगा, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होगा, म्यूकस होगा, डाइजेस्टिव एंजाइम होंगे, ये सब जो है इसमें पाए जाएंगे। ये बात यहाँ पर आ रहा है ना। इसलिए उस दिन एक क्वेश्चन हम बताए थे कि लोग नॉर्मली ये क्वेश्चन पूछते हैं, मतलब हर कोई थोड़ा थोड़ा मोड़ा बायोलॉजी का नॉलेज रखता है लोग, आठवां तक पढ़ा होगा सब, है ना। कह देगा कहा कि मांस खाते हैं तो मांस पचता है, पेट क्यों नहीं पचता है जबकि मांस का बना है, तो उसका इलाज यहीं पर है। देखो उस क्वेश्चन का जवाब यह है, वैसा लोगों का इलाज ही कहेंगे, है ना। यानी कि हमारे पेट में क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। अभी सर बता रहे थे कि एसिड इतना खतरनाक होता है कि हमारे शरीर में एसिड मतलब हमारा हमारा शरीर जो एसिड परहेज कर ही नहीं सकता है। हमारे शरीर पे एसिड जाएगा तो शरीर क्या होगा, गल जाएगा। लेकिन फिर पूछना कि ये तो शरीर के अंदर ही रहता है, तब कैसे परहेज कर लेता है बॉडी, हाँ? तो इसके परहेज करने की वजह है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारे stomach के अंदर रहता है और stomach के दीवार पे क्या होता है, म्यूकस होता है, है ना। अब म्यूकस क्या है, एक चिपचिपा पदार्थ है, है ना। तो म्यूकस इस पर क्या होता है, पहले म्यूकस के यहाँ पे लेयर लग जाता है। अब म्यूकस के लेयर लग जाने से क्या होता है, तो इसके ऊपर अब हाइड्रोक्लोरिक का कोई असर नहीं होता है। इसीलिए इसमें हाइड्रोक्लोरिक रहते हुए भी, इसके अंदर हाइड्रोक्लोरिक रहते हुए भी इस दीवार को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है।
है ना। यानी घर के अंदर शेर को रख लें, लेकिन शेर को रखे पिंजरा में, तो बेचारे क्या करेंगे, वही करेंगे जो हम करें कहेंगे, वही ना। तो ये बात यहाँ पे आती है, है ना। तो ये मान लो ये शेर है चाहे कुछ है भाई, अपने ज़माने के अपने एरिया में जब जाएंगे खुला में तब ना अपना काम करेंगे। या फिर कैद करके रखा गया किस पिंजरे में, तो म्यूकस के पिंजरे में कैद कर दिया गया बेचारे को, अब कुछ नहीं कर पाएंगे। उसके बाद आता है डाइजेस्टिव एंजाइम, ये क्या करता है, तो जो बचे खुचे जो भोजन होता है उसको पचाने का काम करता है, ठीक है। ये इतनी बातें आती है। हाँ, अब एक और बात कि ये गैस्ट्रिक जूस जो होता है वो कितनी स्रावित होता है, तो याद रखना 24 घंटे के अंदर मिनिमम तीन लीटर, मिनिमम तीन लीटर, तीन लीटर गैस्ट्रिक जूस जो होता है ना वो स्रावित होता है। एक वयस्क इंसान के पेट में तीन लीटर गैस्ट्रिक जूस स्रावित होता है। इसीलिए कोई व्यक्ति अगर अधिक समय तक फास्टिंग रहता है ना, उपवास रहता है, तो देखना पेट में उसके गैस बन जाता है, है ना। आप बार बार अगर उपवास रहने लगे तो उसके पेट में अल्सर, पेप्टिक अल्सर हो जाता है। पेप्टिक अल्सर कहने मतलब कि जो आमाशय है, आमाशय के दीवारों में घाव बन जाता है, ठीक है। आज जब घाव बन जाएगा तो उसका भी यही है कि फिर उनको अब उपवास जो कर रहे तो छोड़ना पड़ेगा, है ना। ये बात यहाँ पे आती है, ठीक है। तो इसको उतार लो, ऐसे ही लिख लो। चलो आगे देखते हैं। अच्छा, ये, ये भी बबलिंग कर रहा है क्या? नहीं कर रहा होगा।
नहीं।
सुनो,
हाँ वहाँ पर कर रहा है पूरा।
हाँ
वहीं पर कर रहा है।
अब कर रहा है
और
बबलिंग, मतलब कि ऐसे ऐसे झिलझिलाना या फिर कभी लाइट आना कभी जाना, वो नहीं कर रहा है ना, जैसा मतलब है वैसा दिख रहा।
कर रहा है चेहरा कभी आगे आ रहा है तो कभी कर रहा है।
अच्छा रुको, तब सेट कर दे,
जैसे अभी अभी ठीक है थोड़ी देर बाद आप वहाँ पर चले जा रहे हैं तो अंधेरा सा हो जाएगा।
उनका साइड हो
ठीक है, रहने दो। ये सब बाई साइड वाला सब आया है ना, चलो ठीक है, मिटा दे इसको। ये याद रखना ही, चौबीस घंटे में कितना, तीन लीटर।
थ्री लीटर।
हाँ, आप सोचो कि जब हमारे पेट के अंदर इतना रिलीज होता है तो कितना पानी पीना चाहिए। नहीं, कुछ लोग ऐसा हाथ होता है कि खाना खाने के चक्कर में पानी ही ना पीता है, समझता है लोग कि खाना ज़्यादा खा लेंगे, नहीं पानी ज़्यादा पी लेंगे तो खाना कहाँ खाएंगे,
ब्रिज से।
है ना। हाँ, इसमें एक कहानी याद आता है, सुना दें कि रहने दें। एक पंडित जी थे, एक, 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 एक पंडित जी थे, है ना, वो कहीं गए थे।
तो चालू है।
पंडित जी लोग में देखना एक होते हैं तिवारी लोग, है ना, वो जाते हैं लोग क्या करने, कजिया उजिया खाने, वो लोग उसी में विशेष कर जाते हैं तिवारी लोग, है ना। तो गए थे कहीं कजिया खाने के लिए, वो थे, उनके छोटा लड़का था, है ना, खाने के लिए गए थे, दोनों ने बैठे थे पात में, बगले में, है ना। पिताजी भी खा रहे हैं, लड़का भी खा रहा है, पिताजी पानी नहीं पी रहे हैं, है ना। और लड़का जितना बार खा रहा है उतना हल्का सा पानी पी रहा है, थोड़ा सा खा रहा है फिर हल्का सा पानी पी रहा है, फिर थोड़ा खा रहा है फिर हल्का सा पानी पी रहा है। पिताजी उसको मार रहे हैं इसे, नहीं कहीं से करता रहे, मार रहे उसको, ऐसे ऐसे मार रहा है, क्यों ऐसा कर रहा है, है ना। अब माना, वो मान नहीं रहा, खा रहा है, खा रहा है, खा रहा है। जब खा लिया, है ना, तब पिताजी लगने पीटे लगे उसको पीटने, गधवा तो इतना खा, इतना पानी पी लिया बताओ, अगर पनिया ना पिया होता तो उतने जगह में खाना ना खाया होता तू, हाँ जितना पानी तू भर लिया पेट में उतने जगह में तू खाना खाया होता। तो बोला कि आपको समझ नहीं आता है, तो कहा तो हम कुछ अच्छा किए तभी तो हम पानी पी रहे थे। तो क्या अच्छा किए? अरे पनिया पी रहे थे तह तह बैठ जाए वो, है ना, तो तह तह बैठाने के लिए हम पानी पी रहे थे। तब पिताजी फिर पीट रहे हैं। जब ये बात है गधा पहले क्यों नहीं बताया, हम भी खाते वैसे ही, है ना। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, तह तह बैठता नहीं है, आखिर पेट में जाएगा तो हाइड्रोक्लोरिक है उसको तोड़ेगा। बताए ना कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है और एसिड जो है वो संक्षारक होता है, यानी कि तोड़ने का इरोशन का कैपेसिटी उसके अंदर होता है, किसी चीज़ को इरोज कर देगा, है ना, नष्ट कर देगा, है ना, वो बात यहाँ पे आता है। तो पानी पीना चाहिए, लेकिन खाने के साथ नहीं, और खाने के तुरंत बाद नहीं, बल्कि खाने के दस से पंद्रह मिनट बाद पानी पीना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो जो है ना हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है, पाचक रस जो है, खाना मिल जाएगा उतने दिन समय में, तब पानी पियो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि खाना को पचाने के लिए पानी चाहिए, ठीक है। liver कितना हुआ स्ट्रांग है और कितना हुआ आदमी स्वस्थ है, लेकिन उसको अगर मतलब पानी न दिया जाए तो बेचारा खाना पच नहीं सकता है। इसके आगे क्या पढ़ना है हम लोग को? पैंक्रियाज पढ़ना है ना, देखो तो
जी सर। हाँ पेनक्रियाज है।
पैंक्रियाज, ठीक है, क्या होगा हिंदी इसका? अग्नाशय। अब देखो अग्नाशय, नाम है अग्नाशय, है ना। अग्नाशय मतलब कि ये मत समझ लेना कि ये मतलब कि आग उत्पन्न करता है पेट के अंदर, है ना। कुछ लोग हैं भोजपुरिया तरह के आदमी, है ना, वो क्या कहते हैं कि पेट में जो है जैसे खाना बाहर पकता है वैसे ही पेट में जाके पच-, पकता है, है ना। अब बताओ पेट में कहाँ से एल पी जी जाएगा, कहाँ से मोटा मोटा लकड़ी जाएगा, खाना पकेगा पेट के अंदर, पकता नहीं है, है ना। तो उन लोगों को अगर बैठा दिया जाए, कहा दिया अग्नाशय होता है तो हाँ अग्नाशय यानी कि आग उत्पन्न करने वाला ग्रंथि, ऐसा कुछ नहीं है, ये आग उत्पन्न नहीं करता है, ठीक है। देखो तो अग्नाशय जो होता है ये, ये भी एक विशेष प्रकार का ग्रंथि होता है। आ, उस दिन जो बताए थे ना, बनाए थे फिगर, एक कह रही थी सबकी पता ही कहाँ से घुस गया इसके अंदर, हाँ तो पता ही नहीं होता अग्नाशय होता है। देखो मिटा दिए, फिर बनाना पड़ेगा बेचारे को। तो देखो ये आमाशय जो है, देखो यही आमाशय, और यहाँ पर एक ऐसे लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है। अब बतियाओ मत, देखो ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, है ना। और यही क्या होता है, अग्नाशय होता है। यही क्या है, अग्नाशय है, है ना। और ये अग्नाशय जो होता है मतलब रियल में लीफ लाइक स्ट्रक्चर ही होता है, है ना। अग्नाशय क्या होता होता है तो लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, है ना। और ये अग्नाशय देखो, अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आ रहा है जो याद रखने वाला है और हमेशा एग्जाम में आता है। ये कैसा होता है तो मिक्स ग्लैंड होता है, है ना। अग्नाशय क्या होता है तो मिक्स ग्लैंड होता है। मिक्स ग्लैंड मतलब हाँ, जो इंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों की तरह काम करेगा वो मिक्स ग्लैंड कहलाएगा।
इंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों
तो अग्नाशय जो होता है, पैंक्रियाज जो होता है वो मिक्स ग्लैंड होता है, यानी कि एक्सोक्राइन और इंडोक्राइन की तरह काम करता है। अब देखो, जब ये अग्नाशय एक्सोक्राइन की तरह काम करेगा तो क्या रिलीज करेगा, तो जब ये एक्सोक्राइन की तरह काम करेगा, व्हेन वर्किंग एज एक्सोक्राइन, तब क्या करेगा तो पेप्सिन देगा, है ना। क्या देगा ये, पेप्सिन देगा, कार्बोहाइड्रेजेज देगा, है ना, कार्बोहाइड्रेजेज देगा, न्यूक्लियसेज देगा, देखो न्यूक्लियसेज देगा, है ना। तो इस तरह से ये क्या देगा, इंजाइम है सब इनको देगा। जब एक्सोक्राइन की तरह काम करेगा ना तो ये सब इंजाइम रिलीज करेगा, है ना। और व्हेन वर्किंग एज इंडोक्राइन, यानी कि जब इंडोक्राइन की तरह काम करेगा तब क्या कर देगा, कब तब क्या स्राव करेगा, तो उस समय में एक ही चीज़ स्राव करेगा, वो क्या है, इंसुलिन। इंसुलिन का नाम सुने हो, इंसुलिन को रिलीज करेगा, है ना। और ये इंसुलिन क्या करेगा तो हमारे ब्लड ग्लूकोज को डाइजेस्ट करने का काम करेगा, है ना। तो इंसुलिन क्या करता है, तो इंसुलिन डाइजेस्टेड ब्लड ग्लूकोज, है ना। यानी कि इंसुलिन क्या करता है तो ब्लड ग्लूकोज को डाइजेस्ट करने का काम करता है, है ना। लेकिन यदि हमारे बॉडी में इंसुलिन की मात्रा कम हो जाए या इंसुलिन की मात्रा बढ़ जाए तब कौन सा रोग होता है, तो डायबिटीज़ का रोग होता है। देखना, सुने हो, डायबिटीज रोग, है ना, डायबिटीज डिजीज, ठीक है, डायबिटीज़ डिजीज होता है कब? तो इंसुलिन की कमी की वजह से। अब डायबिटीज़ दो तरह का होता है, एक होता है पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव। यानी कि इंसुलिन जब ज़्यादा होगा तो पॉजिटिव कहेंगे उसको, है ना। यानी कि जब इंसुलिन ज़्यादा हो गया है तो भाई उसमें नहीं सॉरी इंसुलिन कम होगा, इंसुलिन कम होगा तो क्या होगा? पॉजिटिव होगा। यानी कि उस कंडीशन में क्या कहेंगे कि मीठा चीज़ नहीं खाना है, चावल नहीं खाना है। क्यों? क्योंकि जब चावल खाएंगे तो उसमें से कार्बोहाइड्रेट अधिक मिलेगा, आलू खाएंगे तो कार्बोहाइड्रेट अधिक मिलेगा, है ना।
तो शुगर होता है।
और उसमें क्या है, ग्लूकोज, मतलब कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज ही है, है ना। और वो जब ब्लड ग्लूकोज के रूप में कन्वर्ट होगा तो उसका डाइजेशन नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से ब्लड ग्लूकोज का लेवल बढ़ेगा, है ना। यानी कि शुगर क्या कहेंगे, शुगर हाई हो गया। और जब शुगर हाई हो गया तो कहाँ जाना पड़ेगा? हॉस्पिटल में। किस लिए? इंसुलिन का इंजेक्शन लेने के लिए, या फिर इंसुलिन का टैबलेट भी आता है उसको खा लेंगे तो हजम कर देगा, ये बात यहाँ पर आता है ना। और वहीं जब इंसुलिन की मात्रा अधिक हो जाएगी तब निगेटिव शुगर होगा, और उसमें क्या करेंगे कि जब शुगर लेवल डाउन हुआ तो पेशेंट को चीनी घोर के काड़ी पिला देंगे। हाँ, जब भी मतलब कि दिक्कत होगा क्या करेंगे, शुगर, शुगर का रहा चीनी <laughs> चीनी घोर के उसको पिला देंगे, है ना। हाँ, तो ये जब भी है ऐसा है, ठीक है। तो ये मतलब कि क्या है, पैंक्रियाज जो है लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, यानी कि लीफ लाइक ग्लैंड होता है। यहाँ पे दिख रहा है कहाँ होता है, तो आमाशय के नीचे होता है, डिओडिनम के सामने। ये वाला एरिया क्या कहलाता है, ये वाला एरिया डिओडिनम कहलाता है। देख लो, लिख देते हैं, सुनो, डिओडिनम, डिओडिनम है ना। तो कैसा ये क्या है, डिओडिनम है, और डिओडिनम के सामने होता है, आमाशय के नीचे होता है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है। हाँ, कलर कैसा होता है इसका, पैंक्रियाज का कलर जो होता है ना वो कैसा होता है, तो इसका कलर जो होगा येलो कलर होगा। येलो सही लिखा है,
यस सर वही तो बता
हाँ ठीक है, येलो कलर का ये दिखता है, है ना। फिर एक और बात आती है कि इसमें से ये, ये, ये जो ट्यूब निकल रहा है, ये ट्यूब, इस ट्यूब का नाम क्या होता है, तो पैंक्रियाटिक डक्ट, पैंक्रियाटिक डक्ट। यहाँ पे देखो, यहाँ पे सी एच नहीं होता, केवल सी होता है, हम सी एच लिख दिए थे, ठीक है। पैंक्रियाटिक डक्ट इसका नाम होगा, कौन, ये वाला, है ना। ये क्या है, पैंक्रियाटिक डक्ट, है ना। ये बातें रही, इसको एक बार में समझ लो। अभी लिख रहे हो साथ में, सबको लिख लिए, घर पे भाषा में कर लोगे उसको, या फिर लैंग्वेज लिखाना पड़ेगा,
कर लेंगे तो सर।
कर लोगे? हाँ, अगर दिक्कत होगा तो ही डाल देते हैं वीडियो, है ना, इसको देख लेना।
तो उसमें फिर एक बार सुन लो बढ़िया से क्या होता है। तो पेंक्रियाज जो होता है वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम का क्या है, तो ग्लैंड है। अभी कौन सा ग्लैंड है, तो मिक्स ग्लैंड, यानी कि एक्सोक्राइन और इंडोक्राइन दोनों तरह की काम करता है, है ना। आज जब ये एक्सोक्राइन की तरह काम करेगा, लिख रहा है when working as exocrine gland, यानी जब एक्सोक्राइन की तरह काम करेगा तो क्या देगा, पेप्सिन इंजाइम देगा जो प्रोटीन को पचाएगा, कार्बोहाइड्रेट देगा, न्यूक्लिएजेज देगा, है ना, इस तरह के इंजाइम देगा, है ना। और वहीं जब ये इंडोक्राइन की तरह काम करता है तो क्या देगा, हार्मोन देगा। हार्मोन में कौन सा, इंसुलिन हार्मोन, है ना। और यही इंसुलिन हार्मोन क्या करता है, तो ब्लड ग्लूकोज को कंट्रोल करता है। ब्लड ग्लूकोज को क्या करता है, डाइजेस्ट करता है, यानी कि ब्लड ग्लूकोज को कंट्रोल करता है। जब ब्लड ग्लूकोज की मात्रा हमारे ब्लड में बढ़ती है तो क्या कहते हैं कि डायबिटीज़ का रोग हो गया है। उसकी मात्रा अगर घटती है तो भी कहते हैं डायबिटीज़ का रोग हो गया है। और जब उसकी मात्रा संतुलित रहती है तो कोई रोग नहीं है, है ना। यानी कह सकते हैं कि ब्लड ग्लूकोज को कंट्रोल करने का काम करता है कौन, तो इंसुलिन, है ना। और उसके बाद से हाँ, डायबिटीज़ रोग होता है ब्लड ग्लूकोज की कमी की वजह से, याद रखना, वो एग्जाम में ये ऑब्जेक्टिव में आता है, ये ऑब्जेक्टिव यहाँ से आता है ना, ये बात यहाँ पर है। फिर कह रहा है किस कलर का होता है, तो येलो कलर का होता है, है ना। और यहाँ से जो डक्ट निकलता है उस डक्ट का नाम क्या है, पैंक्रियाटिक डक्ट, इसका नाम होता है। बस यही है इसके बारे में। ये फिगर बना लो, ये वाला फिगर बनाओ, अभी बनाना पड़ेगा। चलो इसको भी बता देते हैं, क्या बच गया, इंटेस्टाइनल ग्लैंड, ये ना क्या होता है। तो intestine का तो नाम सुने हो कभी शायद, कब सुने थे,
आप ही तो बताया।
वही तो पूछ रहे हैं कब सुने थे।
वही तो बता रहे थे।
अच्छा intestine है क्या,
अभी सबसे पूछे।
अच्छा तुम तो मुझे ही पूछ रहे हैं ना।
मैं अब बड़े लोग बड़े बड़े बात बताएंगे, छोटी छोटी बात तो लोग बताओ, है ना जी। हाँ, घर में पढ़ा करो, बेइज्जती कहाँ हो रहा है, नहीं हो रहा। अरे हम ही लोग ना है, गलती करना स्टूडेंट्स का मतलब कि जन्मसिद्ध अधिकार है, गलती करना लात खाना, ठीक है। ये जो है दोनों स्टूडेंट्स का जन्मसिद्ध अधिकार है। गलती करेगा फिर पिटाएगा, फिर गलती करेगा फिर पिटाएगा, तब तक गलती करेगा जब तक सुधरेगा नहीं है, जब तब तक पिटाएगा जब तक वो सुधर ना जाए। मैं कुछ सीखेगा नहीं, मैं जब तक पिटाएगा नहीं तब तक सीखेगा नहीं। एक टीचर हुआ करते थे हम लोग के, आर एन राय, है ना, वो पता क्या करते कहते थे कि अगर विद्यार्थियों के ऊपर से डंडा हटा लिया जाए तो उदंड हो जाते हैं। अब बात सही है,
शर्मा सर कहते थे और जवाब बता देते थे।
ठीक है, हाँ
हम लोग
सर कहते थे।
हाँ तो ये सही बात है, अगर विद्यार्थी के ऊपर से डंडा हटा दिए तो वो दंड हो जाता है, वो समझ में ना, आपको समझ में ना कर, करेगा। उसने बताया था ना वो लड़कों का पिटाई करना बढ़िया से, वो गए संडे के दिन तो आया था नहीं था वो, है ना। एक लड़की है जो घूमती है खूब इधर उधर, है ना। आज जब हम गए क्लास में पहले ही कह दिए वहाँ पे कि चार पांच आदमी को, मतलब पहले क्लास में देखे कौन कौन है सब, जिस चीज़ को नज़र पर चढ़ा हुआ है कि नहीं, देखे तो लोग उसमें से वो मेन मेन जो है वो नहीं था। और लड़की जब हम पहले ही बोल दिए कि कुछ लोगों को आज बढ़िया से सेवा करेंगे, आज कुछ लोगों की सेवा बढ़िया से करेंगे, वो लोग नज़र पे चढ़ गए हैं। तो बेचारी लड़की एकदम शांत हो गई, अपने पहले ही एकदम शांत होकर बैठ गई, नहीं खूब चुकुरपुर करती थी सब, एकदम शांत होकर बैठ गई और लड़कों सब शांत हो गया। हाँ तो वो लोग समझ गए कि हाँ किसको ढूंढ रहे हैं, क्योंकि वो लोग भी पता था कि कौन बोला है, है ना। <laughs> जब ये तो पढ़ना क्या है, इंटेस्टाइनल ग्लैंड, है ना, इंटेस्टाइनल ग्लैंड। सुनो तो इंटेस्टाइनल ग्लैंड कुछ विशेष नहीं है। intestine का जो इनर लेयर होता है ना, जैसे कि stomach का इनर लेयर होता है वहाँ पे ग्लैंड्स होते हैं जिसका नाम क्या होता है, गैस्ट्रिक ग्लैंड। वैसे ही intestine के इनर लेयर पे इंटेस्टाइनल ग्लैंड होते हैं। यानी कि intestine जो होता है ऐसे घुमा हुआ होता है ना, देखिए आमाशय हो गया, शॉर्ट में अगर फिगर बनाए तो यहाँ पे ये होता है, ये stomach हो जाएगा, ये ऐसे घूमेगा, ये डुओडिनम बनाएगा, ये ऐसे ही ना, है ना। ये थोड़ा छोटा बना दे ऐसे, फिर आगे आकर के क्या करेगा, यहाँ पे intestine बनाएगा, ये लार्ज intestine हो जाएगा, है ना। यहाँ पे क्या होगा, सुनो, पीछे में बतियाना शुरू कर दे रहे हो, अरे हम रुके तब बतियाओ।
भाई क्या इतना हंस रही है?
देखो यही है ना intestine, ये तो इंटेस्टाइनल ग्लैंड यहीं पे होते हैं। ये intestine हो गया। अब इसका जो आ, मतलब इसको काटेंगे, काट के निकालेंगे बाहर, है ना। जब बाहर निकालेंगे तो ये वाला ऐसे दिखेगा, जैसे ये वाला एरिया है ना, तो ये ऐसा दिखेगा, और इन पे कुछ ऐसे उभार होंगे जिसको हम पहले विल्ली बोले हुए हैं। intestine पढ़ाए तो विल्ली बताए हैं ना, है ना। तो ये ऐसे, ये जो है ना, यही सब क्या है, इंटेस्टाइनल ग्लैंड होते हैं, इंटेस्टाइनल ग्लैंड। देख लो यही इंटेस्टाइनल ग्लैंड है, है ना। पता ना देखने को मिलेगा कि नहीं कभी, यहीं पे देख लो। मांस उस खाते हो ना, फाड़ के देख लेना उसको। तो लोग तो उसको नहीं खाते हो, कह रही थी ना उस दिन कि हम लोग ना खाते हैं। हाँ, गांव में लोग उसको पचौनी कहते हैं, जो भी कहें। तो ये intestine को जब अंदर से खोलोगे ना तो उंगली नुमा संरचना मिलेगा, है ना। और वही उंगली नुमा संरचना क्या कहलाता है, भिल्ली कहलाता है। और उसी भिल्ली के अंदर ग्लैंड भी होता है जो इंटेस्टाइनल ग्लैंड कहलाता है, है ना। और इंटेस्टाइनल ग्लैंड जो होते हैं वहाँ से क्या निकलता है, तो डाइजेस्टिव जूस निकलता है। यानी कि ऐसे कहेंगे कि इंटेस्टाइनल ग्लैंड कहाँ होता है, तो ये जो है present At the inner, सुनो, लाइनिंग ऑफ द intestine. ये कहाँ होता है? तो intestine के आंतरिक सतह पे पाया जाता है, है ना। और क्या ये मतलब रिलीज करेगा? तो इंटेस्टाइनल जूस रिलीज करेगा, है ना। क्या रिलीज करता है? तो रिलीज्ड इंटेस्टाइनल जूस, है ना। और इंटेस्टाइनल जूस में क्या क्या होगा? तो इंटेस्टाइनल जूस में डाइजेस्टिव जूस होगा। क्या क्या रहेगा? तो डाइजेस्टिव जूस रहेगा, है ना। और फिर क्या रहेगा? म्यूकस रहेगा। डाइजेस्टिव जूस एंड म्यूकस रहेगा। देखना intestine का आंतरिक सतह जो होता है ना, उस पर ही म्यूकस का लेयर लगा रहता है। इसीलिए किसी भी प्रकार के डाइजेस्टिव इंजाइम का असर intestine के अंदर नहीं होता है, है ना।
हेडिंग है क्या?
ये डाइजेस्टिव जूस का मतलब होगा पाचक रस, आ, इसका म्यूकस का मतलब होता है
नहीं नहीं ऊपर वाला हेडिंग की है।
इसका आंत ग्रंथियाँ या आंत ग्रंथि, है ना, यही बात रहा। तो इंटेस्टाइनल ग्लैंड क्या हो, कहाँ होते हैं? तो intestine के इनर लाइनिंग पे होते हैं, है ना, आंतरिक सतह पे होते हैं। फिर क्या है, क्या रिलीज करेंगे? तो इंटेस्टाइनल जूस रिलीज करेंगे। इंटेस्टाइनल जूस में दो कंपोनेंट होंगे, पहला क्या होगा डाइजेस्टिव जूस, और दूसरा क्या होगा म्यूकस। डाइजेस्टिव जूस क्या करेगा? तो भोजन को पचाएगा, और म्यूकस क्या करेगा? तो intestine के वाल को सुरक्षा देगा। ये बात यहाँ पर आ रही है। क्या कहीं कन्फ्यूजन है?
नहीं सर। हो गया।
बस यही इतना है, ज़्यादा कुछ नहीं है, एकदम शॉर्ट में कर लो, एनसीईआरटी खत्म हो जाए, बस बात खत्म, है ना। परसों से हम केमिस्ट्री पढ़ाना शुरू कर देते हैं। हम्म।